सो हेलो गाइस, यहाँ पर मैं आ चुका हूँ फिर से nodepay ऐप लेकर, यानी कि nodepay पे आप एक्चुअल में आपका वॉलेट कैसे कनेक्ट करोगे, जो कि ऑप्शन अब आ चुका है और आपको आपका वॉलेट जो है वो कनेक्ट करना होगा। तो सब कुछ हम फ़ोन के ऊपर करने वाला है। बाय डिफ़ॉल्ट आप अपना वॉलेट कनेक्ट नहीं कर पाओगे अगर आपको ऐसा लेआउट दिखेगा। और ब्राउज़र आपको हमेशा गाइस Kiwi Browser ही यूज़ करना है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं गाइस, Kiwi Browser ही आपको यूज़ करना है सभी कामों के लिए, यानी कि ये जो भी आप काम करते हो nodepay का, ठीक है, जो भी एयरड्रॉप वाला काम करते हो गाइस, वो आप Kiwi Browser पे ही करोगे, या आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, या फिर मैं आपको नीचे लिंक दे दूंगा तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ से डाउनलोड करने के बाद में जब आप Kiwi Browser ओपन करेंगे गाइस, तो वहाँ पर आपको जो है nodepay के अंदर लॉगिन कर लेना है। लिंक बड़ा ही सिंपल है, आपको गूगल पे जाके सर्च करना है nodepay लॉगिन और आपके सामने लिंक आ जाएगी। लॉगिन करने के बाद में गाइस आपके सामने ये डैशबोर्ड रहेगा। अब यहाँ पर जब आप लोग मोर में जाते हो नीचे और अर्निंग्स में जाते हो, तो यहाँ पर गाइज हमें वॉलेट कनेक्ट करने का ऑप्शन दिखना चाहिए, जो कि अभी फ़िलहाल डेस्कटॉप के लिए ही अवेलेबल है। ठीक है, यानी कि डेस्कटॉप यानी कि आप अपने पीसी सिस्टम में, लैपटॉप पे ही अपने वॉलेट को कनेक्ट कर पाओगे, मोबाइल के अंदर कनेक्ट नहीं कर पाओगे। बट हमारे पास सबका सॉल्यूशन है गाइज, सबका सॉल्यूशन होता है। ठीक है, तो हमें क्या करना होगा कि हमें यहीं पर डेस्कटॉप मोड इनेबल करना होगा। अब डेस्कटॉप मोड हम अगर ऐसे ही इनेबल करेंगे तो गाइज कुछ होगा नहीं। तो सबसे पहले हमें एक स्टेप करनी होगी, तो आप मुझे फॉलो करिए। हमें जाना है, पहले क्या करना है, आपको ऊपर तीन डॉट्स पे क्लिक करना है Kiwi Browser के अंदर, फिर नीचे जाना है गाइज, सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में गाइज आपको जाना है एक्सेसिबिलिटी के अंदर, और यहाँ पर गाइज आपको क्या कर देना है, इसको फिफ्टी परसेंट करना है, कर देना है। जो जो डिफ़ॉल्ट जूम है उसको फिफ्टी परसेंट कर देंगे, जो सौ परसेंट था उसको फिफ्टी परसेंट कर दिया है। उसके बाद में गाइज बैक करेंगे और बैक करेंगे गाइज। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका लेआउट जो है कुछ अलग हो गया है, बट फिर भी हमें यहाँ पर वार्निंग आ रही है। तो अब हमें फिर से तीन डॉट पे जाना है और यहाँ पर गाइज हमें डेस्कटॉप साइट पे सेलेक्ट कर देना है। अब आप देखिए यहाँ पर जादू, तो देखिए गाइज हमारे पास अब डेस्कटॉप वाला लेआउट आ चुका है और अब हम जो है यहाँ पर हमारा वॉलेट कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है। देखिए फर्स्ट स्टेप क्या है, वेरीफाई your email. अगर आपका ईमेल वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन कंप्लीट करना होगा। ठीक है, सेकंड स्टेप है गाइज कनेक्ट your wallet, जो भी जो कि अभी हम कनेक्ट करेंगे। उसके बाद में गाइज थर्ड स्टेप है कंफर्म वॉलेट एड्रेस। ओके, अब जाते हैं हम गाइज अर्निंग्स वाले सेक्शन में, और अर्निंग्स वाले सेक्शन में आने के बाद में गाइज हमें जाना है यहाँ पर कनेक्ट your wallet पे हमें टैप करना है। जैसे ही हम टैप करेंगे तो हमारे पास में गाइज कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं। गाइज यहाँ पर हम बिटगेट वॉलेट का यूज़ करेंगे, क्योंकि हो सकता है फैंटम वाला वॉलेट इस इस तरीके से काम ना करे, कोई दिक्कत आ जाए। जिसको अगर फैंटम वाला वॉलेट कनेक्ट करना आता है गाइज तो आप फैंटम वाले वॉलेट के साथ जा सकते हैं। ठीक है, मैंने एक्सटेंशन इंस्टॉल किया हुआ है, आप एक्सटेंशन सर्च कर सकते हैं, इंस्टॉल कर लीजिए, सेटअप कर लीजिए वॉलेट। यहाँ पर गाइस हम बिटगेट वॉलेट के साथ जाते हैं तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर सर्च किया हुआ है गूगल पे यहाँ पर, ठीक है, तो बिटगेट वॉलेट एक्सटेंशन आपको ऊपर सर्च करना है और ऊपर ही ऊपर आपको ये एक्सटेंशन मिल जाता है। तो मैं इस पर टैप करूँगा।
इसकी लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस, तो आपको आसानी होगी। अब यहाँ पर गाइस इसके चार लाख यूज़र्स हैं और डोमेन चेक कर लेते हैं गाइस, ये सही है बिल्कुल। यहाँ पर गाइस मैं इसे एड टू एड टू क्रोम करता हूँ। ओके, अब ये ठीक है, इंस्टॉल हो रहा है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर बिटगेट वॉलेट जो है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है, हम इसकी स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पर गाइस हमें क्रिएट अ वॉलेट करना है और हमें यहाँ पर हमारा पासवर्ड सेट करना है। तो आप अपना पासवर्ड सेट कर लीजिए, उसके बाद में नेक्स्ट करिए। तो मैं यहाँ पर गाइस सेट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर पासवर्ड सेट कर लिया है। अब यहाँ पर मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद में गाइस यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर गाइज अगेन यहाँ पर आपको एक मतलब फ्रेज कीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर click here to display the mnemonic phrase है। यहाँ पर गाइज कीज़ होगी, वो कीज़ यहाँ पर आपको कहीं पर सेव करनी है, या तो आप अपने नोटबुक पे किसी कॉपी पर लिख लीजिए या कैसे भी करके सेव कर लीजिए गाइज, क्योंकि अगर आप इसे भूल जाते हैं या फिर इसे मिस कर देते हैं तो जब भी आप इसे इस वॉलेट को कहीं और लॉगिन करोगे या फिर अगर फ़ोन रीसेट हो जाता है तो गाइज़ आप फिर से अपने वॉलेट को एक्सेस नहीं कर पाओगे। तो ये बहुत ज़रूरी स्टेप है। बैकअप लेटर में यहाँ पे बैकअप लेटर पर टैप करता हूँ गाइज़, ठीक है गाइज़। वो करने के बाद में आपको यहाँ पर सिंपली बैकअप लेटर करना है और you are responsible for keeping your, ठीक है गाइज़ सब कुछ बराबर है। यहाँ पर मैं इसे डिफ़ॉल्ट वॉलेट कर देता हूँ और ठीक है, स्टार्ट एक्सप्लोरिंग। हमारे सामने हमारा जो बिटगेट वॉलेट है वो आ चुका है। अब गाइज हम फिर से हमारे कहाँ गया नोटपैड, ओके सो नोट पे ये रहा गाइज, यहाँ पर आ गए हैं। अब यहाँ पर मैं इसे क्लोज करता हूँ, एक बार फिर से मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूँ। ओके, और रिफ्रेश करने के बाद में गाइज हम फिर से यहाँ पर कनेक्ट your wallet पे जाएंगे और यहाँ पर गाइज देख सकते हैं तीन ऑप्शंस यहाँ पर शो कर दिए हैं, फैंटम वाला और बिटगेट वॉलेट और बिटगेट। यहाँ पर हमें बिटगेट वॉलेट पे सिंपली टैप करना है और टैप करने के बाद में हमें अगेन जाना है हमारे बिटगेट वॉलेट का के पेज पे। तो गाइज़ ये रहा बिटगेट वॉलेट का पेज जो हमने ओपन किया था। तो गाइज़ यहाँ पर देखिए हमें रिक्वेस्ट आ चुकी है सोलाना नेटवर्क पे। तो ऊपर आप गाइज़ जो नेटवर्क होगा वो सोलाना ही होना चाहिए, आप ऊपर देख सकते हैं गाइज़, तो सोलाना ही नेटवर्क होना चाहिए, अगर कोई और होगा तो गाइज़ गड़बड़ हो जाएगी। तो ये नेटवर्क आप रहने दीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर सिंपली कनेक्ट पे टैप करना है। जैसे ही आप कनेक्ट करते हैं गाइज तो ये सक्सेसफुली हो जाना चाहिए। अब मैं जाता हूँ फिर से nodepay पे। अगेन हमें nodepay वाले पेज पे आकर क्या करना है, एक बार आपको फिर से रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद में हमें फिर से यहाँ पर कनेक्ट पे टैप करना है। कनेक्ट पे टैप करने के बाद में गाइज यहाँ पर अब जो है अब जो है हमें sign message to verify wallet address करना है, यानी कि हमें यहाँ पर जो है वेरिफिकेशन करना है। ठीक है, वॉलेट तो हमें कनेक्ट कर दिया है। अब गाइज यहाँ पर आपको वेरीफाई पे टैप करना है और वेरीफाई पे टैप करने के बाद में गाइज ये हमें भेजेगा यहाँ पर। ठीक है, तो गाइज यहाँ पर यह सिग्नेचर डेटा है, मैं इसे हिडन कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एग्री करना है।
एग्री करने के बाद में गाइस देख सकते हैं हमारा जो वॉलेट है यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है सक्सेसफुली। तो गाइस ऑल द बेस्ट, क्योंकि बहुत बड़ा हमने टास्क कर दिया है। <laughs> अब गाइज यहाँ पर आता है कंफर्म वॉलेट एड्रेस, तो यहाँ पर मैं कंफर्म पे टैप करता हूँ और यहाँ पर गाइज ये बोल रहा है कि एक ईमेल मुझे जो है वो सेंड करेगा। अब गाइज यहाँ पर जो है एक ईमेल आपके ईमेल एड्रेस पे सेंड होगा और वहाँ पर क्लिक करके आपको जो है ऐसे वेरीफाई करना है, कंफर्म करना है। तो मैं यहाँ पर सेंड ईमेल करता हूँ। ठीक है गाइज, तो मुझे जो है अब ईमेल रिसीव हो जाना चाहिए, तो देख लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मुझे ऊपर ही ऊपर कंफर्म योर वॉलेट कनेक्शन का मैसेज आ चुका है। मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ पर हमें इस बटन पे कंफर्म योर वॉलेट वाले बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद में गाइस हमें यहाँ पर कॉपी यूआरएल करना है। कॉपी यूआरएल करके आप जाओगे फिर से Kiwi Browser के अंदर हमारे, ठीक है, ये आ गया हमारा Kiwi Browser. ठीक है, अब गाइज यहाँ पर ऊपर आपको प्लस पे टैप करना है, न्यू टैब ओपन होगा और ऊपर ही ऊपर गाइज यहाँ पर आपको लिंक जो है वो आपको यहाँ पर पेस्ट कर देनी है। ठीक है, अब यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या होता है। हमारा जो वॉलेट है वो वेरीफाई हो चुका है। तो गाइज कंफर्म हो गया है, सब कुछ कंप्लीट है। मैं रिटर्न टू डैशबोर्ड करता हूँ। वीडियो के अंदर इतना ही था। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इससे अगर हेल्प हुई है तो गाइज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि गाइज आपने क्या सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया है या नहीं। और हाँ, लिंक नीचे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी nodepay की और सारी चीज़ों की।